जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं jayshankar jha और आप देख रहे हैं career point nawada by jay shankar jha। आप लोगों के लिए इससे पहले दो important theory मैंने अपलोड किया था इस चैनल के माध्यम से। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने अभी तक उन्हें देख लिया होगा। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है उनके लिए मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां से देख लें, क्योंकि वो दोनों क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। लगभग लगभग यह मान लीजिए जो वो क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा ही, ठीक है। तीसरा जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो लेकर अभी मैं आया हूं। क्वेश्चन है, कर मुक्त आय क्या है? कर मुक्त आय क्या है? कोई ऐसी दस आयों की व्याख्या कीजिए जो आयकर से पूर्णतया कर मुक्त। सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन है जो कर मुक्त आय क्या होता है। फिर आपसे पूछा जा रहा है जो कोई ऐसी, इसमें जरूरी नहीं है जो अभी जो मैं बता रहा हूं उसी दस को आपको बोलना है, कोई ऐसे दस लिखना है जिन पर इनकम टैक्स हंड्रेड परसेंट फ्री होता है, मतलब कुछ भी कोई भी भाग पे टैक्स नहीं लगता है। इसको ऐसे भी पूछ सकता है, कर मुक्त आयों से क्या आशय है, आयकर अधिनियम आयों को किस प्रकार की कर मुक्ति प्रदान करता है और निवासी करदाता की करमुक्त आयों की विवेचना कीजिए। चलिए तो इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, इसका क्या सही आंसर होना चाहिए। और आप लोगों को बता दूं, अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हो सके तो अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। चलिए, नाम से ही स्पष्ट है कर मुक्त। कर का मतलब आप लोगों को पिछले वीडियो में समझाया गया है, इसलिए मैंने बोला आप वो वीडियो जरूर देख लें। और कर का मतलब होता है जब किसी व्यक्ति का आमदनी आय एक निर्धारित सीमा जहां तक फ्री होता है उससे ऊपर हो जाता है तो उनसे सरकार के द्वारा कुछ राशियां उसमें से वसूल किया जाता है जो कर होता है, ठीक है। और कर मुक्त मतलब ऐसा आय जिस पर कर नहीं देना पड़े वो करमुक्त आय होगा। करमुक्त आय से आशय ऐसी आय से लगाया जाता है जिन पर आयकर नहीं लगाया जाता है। इनकम हुआ आपका एक सीमा तक फ्री होता है, उससे ऊपर जैसे ही जाएगा उस पर कर लगेगा, ठीक है। तो वह सीमा जहां तक किसी व्यक्ति को, संस्था को, फर्म को, हिंदू अविवाहित परिवार को कर नहीं देना पड़ता है, कर मुक्त आय कहलाता है। ऐसा आय जिस पर कर नहीं लगता हो, अगर सिंपल भाषा में बोले ऐसा आमदनी, ऐसा आय जिस पर कर न देना पड़े, ठीक है। आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा दस में ऐसी आयों का उल्लेख किया गया है जिन्हें न तो करदाता की आय में जोड़ा जाता है और न ही उन पर कर लगाया जाता है। करदाता की आय में जोड़ा नहीं जाता है क्योंकि उस पर कर नहीं लगता, ये बात समझ लीजिए, ठीक है। भारतीय आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के प्रावधानों के अनुसार निम्नलिखित आयों पर न तो कर लगता है और न ही कुल आय में जोड़ी जाती है, क्योंकि आ, कर जो देय होता है, जिस पे कर देय होता है, ऐसी आय जिस पे कर लगता है उन्हीं को तो जोड़ा जाएगा, जिस पे कर लगेगा ही नहीं उसको हम हिसाब करके क्या करेंगे। ठीक है, तो देखिए कौन कौन ऐसी आय हैं जिन पर आयकर नहीं लगता है। पहला कृषि आय, एग्रीकल्चरल इनकम। एक वीडियो इस पे भी था, आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोगों को पता चला होगा जो कृषि आय क्या होता है। कृषि आय जो है बिल्कुल टैक्स फ्री होता है, यानी कि एग्रीकल्चरल इनकम होता है वो टैक्स फ्री होता है, बशर्ते कि वो एग्रीकल्चरल इनकम हो। एग्रीकल्चर इनकम होगा कैसे, ये उसमें विस्तार से समझाया गया है। ठीक है, भारत में कृषि आय आयकर से पूर्णतः मुक्त है, बशर्ते यह आयकर अधिनियम में दी हुई दी गई कृषि आय की परिभाषा के अंतर्गत आती हो, ये आप लोगों ने देखा होगा। दूसरा पॉइंट है, यानी कि दूसरा जो आय है वो है हिंदू अविभाजित परिवार से प्राप्तियां, sum received from Hindu undivided family. धारा दस दो के अनुसार एक हिंदू अविभाजित परिवार के सदस्य को परिवार की आय में से कोई धनराशि प्राप्त होती है तो वह आयकर से मुक्त होगी, चाहे परिवार ने आयकर चुकाया है अथवा नहीं। हिंदू अविभाजित परिवार से जो कोई धनराशि प्राप्त होगा वो आयकर से मुक्त होगा। ठीक है, तीसरा है फर्म की आय। फर्म की आय में साझेदार का भाग, फर्म के आय में जो साझेदार का भाग होता है वो भी टैक्स फ्री होता है। इसका रीजन क्या होता है, तो फर्म जो होता है अपना इनकम पर टैक्स चुकाता ही है और साझेदार का जो इनकम होता है वो फर्म के इनकम का ही भाग होता है, इसलिए इस पर कर नहीं लगता है। ठीक है, देखिए चूंकि एक साझेदारी फर्म द्वारा अपनी आय पर स्वयं कर चुकाया जाता है, साझेदार को फर्म के लाभों का बंटवारा होते समय उसे प्राप्त लाभ का हिस्सा आयकर से पूर्णतः कर मुक्त होता है, किंतु साझेदार को फर्म से प्राप्त वेतन, ब्याज, कमीशन, बोनस कर मुक्त नहीं होंगे। ये क्या बात कर रहे हैं, फर्म की आय में जो लाभ होता है, फर्म की आय में जो भाग होता है, जो शेयर होता है पार्टनर को, उस पे टैक्स नहीं लगता है। लेकिन अगर साझेदारी फर्म से उन्हें वेतन मिल रहा है, कमीशन मिल रहा है, वो करयोग्य आय होगा। चौथा है विदेश में प्राप्त भत्ते या अनुलाभ। किसी व्यक्ति को अगर विदेश में कोई भी भत्ता मिलता है, कोई भी अनुलाभ मिलता है, तो वो टैक्स फ्री होता है। ठीक है, तो इस सबको एक्सप्लेन आप अपने भाषा में कर सकते हैं। एक भारतीय नागरिक को विदेश में सेवा करने के दौरान सरकार से जो भत्ते या अनुलाभ विदेश में प्राप्त होते हैं वे सभी आयकर से मुक्त होते हैं। मतलब कोई व्यक्ति भारत का निवासी है लेकिन उन्हें फॉरेन में जॉब के लिए सरकार ने भेजा है, वहां पे जो उन्हें कोई भी भत्ता या अनुलाभ मिलेगा वहां पर उस जगह पे वो टैक्स फ्री होगा। जगह अगर वो इंडिया वापस आ जाता है तीन माह के लिए, तीन माह इंडिया में मिलता है तो वो टैक्सेबल हो जाएगा, लेकिन विदेश में जो मिलता है वो टैक्स फ्री होता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको इतना नॉलेज हो जाएगा जो आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन को भी आसानी से सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला है भोपाल गैस विभीषिका अधिनियम उन्नीस सौ पचासी। ये भोपाल गैस विभीषिका हुआ था 1985 में, तो उसमें जो भी व्यक्ति प्रभावित हुए थे उनको क्षतिपूर्ति के लिए जो राशि दिया गया था वो कर मुक्त दिया गया था, ठीक है। छठा है विपत्ति पर क्षतिपूर्ति, मतलब किसी को कोई आफत विपत्ति आता है अचानक, जैसे देखते होंगे रोड एक्सीडेंट में मारा गया, कोई भी व्यक्ति डूब के मर जाता है, तो ऐसी स्थिति में आपदा में जो क्षति होता है इसमें जो सरकार कोई क्षतिपूर्ति देता है तो वो कर मुक्त होता है। यदि किसी व्यक्ति या उसके वैधानिक उत्तराधिकारी को केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार या स्थानीय सत्ता से विपत्ति पर कोई राशि प्राप्त होती है, ठीक है, यह प्राप्त है तो यह करमुक्त होगी। चलिए अगला क्या है, जीवन बीमा पॉलिसी से प्राप्त राशि। जीवन बीमा पॉलिसी से प्राप्त राशि बोनस सहित कर से मुक्त होती है। अगर आप जीवन बीमा पॉलिसी में राशि इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कर से छूट भी दिया जाता है, पिछले वीडियो में आपने जाना है। आठवां है वैधानिक प्रोविडेंट से प्राप्त राशि। यदि करदाता को वैधानिक प्रोविडेंट फंड एकत्रित राशि से कोई भी भुगतान प्राप्त होता है तो वह आयकर से पूर्णतः मुक्त होता है। कोई दस आय था जो मैं आपको बता रहा हूं। प्रमाणित प्रोविडेंट फंड से प्राप्त राशि वैधानिक प्रोविडेंट था, ये प्रमाणित प्रोविडेंट फंड। यदि करदाता को प्रमाणित प्रोविडेंट फंड की एकत्रित राशि से कोई भुगतान प्राप्त होता है तो वह भी आयकर से मुक्त होगा। अगला है छात्रवृत्तियां। छात्रवृत्तियां सरकार के द्वारा दिया जाता है। अभी भी ग्रेजुएशन करने वाले अविवाहित लड़की को पचास हजार दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो स्कॉलरशिप होता है या कहीं पढ़ाई के लिए जो दिया जाता है वो कर मुक्त होता है। सरकार अथवा अन्य किसी संस्था द्वारा शिक्षा एवं शोध कार्यों के लिए व्यय हेतु प्रदान की जाने वाली छात्रवृत्तियां प्राप्तकर्ता के लिए पूर्णतया कर मुक्त है, ठीक है। ग्यारहवां, सांसद एवं विधायकों की कुछ आय। सांसद और विधायकों को कुछ आय ऐसी है जो कर से मुक्त होता है, ठीक है। सांसद एवं विधायकों की निम्न आय कर मुक्त होती है। पहला, किसी व्यक्ति द्वारा संसद एवं विधानमंडल या किसी कमेटी के सदस्य के रूप में प्राप्त दैनिक भत्ता, डेली अलाउंस जो होता है वो पूरा का पूरा टैक्स फ्री होता है। संसद सदस्यों को मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट रूल्स 1986 के अंतर्गत प्राप्त अन्य सभी भत्ते जो होते हैं वो कर, पूर्णतया करमुक्त होते हैं। राज्य विधानमंडल के सदस्यों को प्राप्त निर्वाचन क्षेत्र भत्ता ये भी फ्री होता है। बारहवां है वीरता पुरस्कार विजेताओं को पेंशन। आप लोग गो ने भी देखा होगा जो सैनिक होते हैं उन्होंने अगर कुछ ऐसा देश हित में काम किया तो उन्हें वीरता सम्मान दिया जाता है, वीरता पुरस्कार दिया जाता है, जिसमें परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र ये सब दिया जाता है। ये सब भी टैक्स फ्री होते हैं क्योंकि इसमें भी राशि का भुगतान किया जाता है, तो ये टैक्स फ्री होता है। पुरस्कार, पुरस्कार चाहे नगद मिले अथवा वस्तु के रूप में मिले, ये पूर्णतया करमुक्त होते हैं, ठीक है। चलिए, पौधे लगाने वाले पौधे लगाने वालों द्वारा प्राप्त सहायता, रबर, कॉफी, इलायची अथवा अन्य किसी अधिसूचित वस्तु का भारत में उत्पादन तथा निर्माण करने वाले करदाता को निम्न कार्यों के लिए रबर बोर्ड, कॉफी बोर्ड, मसाला बोर्ड से यदि कोई आर्थिक सहायता प्राप्त हो तो ऐसी सहायता से प्राप्त धन पूर्णतः कर मुक्त होती है। सब्सिडी दिया जाता है। अगर आपने ऐसा काम किया तो आपको अगर पाँच लाख दिया जाएगा, उसमें से कुछ भाग फ्री कर दिया जाता है तो वो टैक्स फ्री हो जाएगा, ठीक है। या ये बोर्ड सब कुछ आर्थिक मदद करते हैं वो फ्री होता है। पंद्रह में अवयस्क बच्चों की आय, यदि किसी व्यक्ति की कुल आय में उसके अवयस्क बच्चे अथवा बच्चों, लड़का अथवा लड़की जिसकी आयु अठारह वर्ष से कम है, की आय शामिल है तो ऐस तो उसे ऐसे प्रति बच्चे के संबंध में वास्तव में शामिल हुई आय अथवा पंद्रह सौ रुपये जो दोनों में कम हो पर कर से छूट मिलेगी। बस ये देख लीजिए, वास्तव में प्राप्त राशि या पंद्रह सौ दोनों में जो कम होगा तो ये कर से मुक्त होता है, ठीक है। चलिए, और निवासी करदाता के लिए भी पूछा था, तो अब आइए देखते हैं और निवासी करदाता के लिए क्या क्या कर मुक्त आय होती है। पहला, विशेष प्रतिभूतियों पर ब्याज। एक और निवासी व्यक्ति को ऐसी प्रतिभूतियों अथवा बॉन्डों से प्राप्त ब्याज या उनके शोधन पर प्राप्त प्रब्याजी पूर्णतया आयकर से मुक्त है, जिन्हें केंद्रीय सरकार ने इस आशय के लिए गजट में प्रकाशित कर दिया है। अर्थात सरकार ने पहले से ही कर मुक्त आय घोषित किया है, कर मुक्त ब्याज घोषित किया है तभी। जैसे एग्जाम्पल के लिए इकतालीस बट्टे चार राष्ट्रीय सुरक्षा ऋण उन्नीस सौ अड़सठ में इकतालीस बट्टे चार परसेंट राष्ट्रीय सुरक्षा ऋण, ये सब जो है इसमें जो प्राप्त ब्याज होता है वो पूर्णतया कर मुक्त होता है। दूसरा है और निवासी बाहरी खाते पर ब्याज। एक और निवासी व्यक्ति को भारत में किसी बैंक में उसके और निवासी यानी कि नॉन रेसिडेंशियल अकाउंट में जमा धनराशि प्राप्त ब्याज पूर्णतया करमुक्त होता है। बचत पत्रों पर ब्याज, ये भी जो होता है saving certificate, interest on saving certificates, ये भी फ्री होता है। ऐसे किसी भी एक व्यक्ति को जो भारत का नागरिक अथवा भारतीय मूल का है किंतु अनिवासी है, केंद्रीय सरकार द्वारा निर्गमित ऐसे बचत पत्रों पर प्राप्त ब्याज जो सरकारी गजट में इस आशय के लिए अधिसूचित कर दिए गए हैं। चौथा, अनिवासी को प्राप्त आयकर पर आय, आय पर आयकर, और निवासी को प्राप्त आय पर आयकर, और निवासी को प्राप्त आय पर आयकर, ये भी फिर ये पांचवा है विदेशी कंपनी को तकनीकी सेवाओं के प्रतिफल में प्राप्त फीस। विदेशी कंपनी को तकनीकी सेवाओं के प्रतिफल में प्राप्त फीस। देखिए क्या होता है, तो भारत की सुरक्षा से संबंधित परियोजनाओं में भारत या भारत के बाहर एक अधिसूचित विदेशी कंपनी द्वारा उसके द्वारा प्रदत्त सेवाओं के प्रतिफल में प्राप्त फीस पूर्णतया करमुक्त होती है, बशर्ते कि तकनीकी सेवा का प्रंसविदा सरकार के साथ किया गया, कॉन्ट्रैक्ट सरकार के द्वारा किया गया। तो ये सब आए हैं जो कर से मुक्त है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दें और अधिक से अधिक से शेयर कर दें। धन्यवाद।